दोस्तों, study GYAN DARSHAN में आपका स्वागत है। आज class 10th chapter 17 है, संस्कृति पाठ है। संस्कृति पाठ को लिखने वाले जो हैं भदंत आनंद कौसल्यायन है और इनके बारे में थोड़ा सा इनका जीवन परिचय बोल देती हूँ, इसके बाद क्वेश्चन आंसर और फिर इसके बाद समरी बोलूँगी। जीवन परिचय। प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षु, गांधी भक्त तथा साहित्यकार भदंत आनंद कौसल्यायन का जन्म सन 1905 को अंबाला के सोहाना गांव में, अंबाला के सोहाना गांव में हुआ। बौद्ध भिक्षु के रूप में उन्होंने देश विदेश का काफ़ी भ्रमण किया था। वे गांधी जी से काफ़ी प्रभावित भी थे। उनके संग वर्धा में रहे भी। उन्होंने हिंदी भाषा और साहित्य की महत्वपूर्ण सेवा की है। उन्होंने पाली भाषा में लिखे बौद्ध साहित्य का हिंदी में अनुवाद भी किया है। हिंदी साहित्य के सम्मेलन, प्रयाग राष्ट्रभाषा प्रचार समिति में बहुत सक्रिय भूमिका उन्होंने निभाई थी। घुमक्कड़ होने के कारण उनके यात्रा वर्णन, पर्यटन संस्मरण अधिक प्रभावित बन पड़े हैं। सन अट्ठा उन्नीस सौ सन उन्नीस सौ अट्ठासी में उनका निधन हो गया। तो 1905 में उनका अम्बाला सोहाना गांव में जन्म हुआ और 1988 में उनका निधन हो गया। उनकी बहुत सी रचनाएं हैं जो प्रसिद्ध हैं। भिक्षु के पत्र, जो भूल ना सका, आह ऐसी दरिद्रता, बहानेबाजी उनके प्रसिद्ध रेखा चित्र, संस्मरण, पत्र और निबंध हैं। यद्यपि उन्होंने 20 में अधिक पुस्तकें लिखी, परंतु ये ग्रंथ उल्लेखनीय हैं। साहित्य विशेषताएं इनकी कुछ बता देती हूँ मैं आपको। भदंत आनंद कौसल्यायन के साहित्य के मुख्य विषय मानवीय आचार व्यवहार, यात्रा संस्मरण तथा गांधी जी के सुखद संस्मरण हैं। यात्रा वर्णन जितने सजीव बन पड़े हैं, उतने ही सजीव गांधी जी के साथ बिताए गए क्षण उन्हें पढ़कर ऐसी ताजगी का अनुभव होता है मानो हम अभी-अभी बापू से मिलकर आए हों। मानवतावाद, वे गांधी जी को मानवीय दृष्टि से देखते, उन्हें सबसे ऊपर रखते। भाषा शैली इनकी सरल है, सहज है, आडंबरहीन है। लेखक ने सरल सी बात को साहित्यिक शैली में व्यक्त किया है। उनकी भाषा को जन भाषा कहा जाता है, जनता की भाषा, लोगों की भाषा। इस निबंध में उन्होंने भाषा का शिथिल प्रयोग किया है। विषय के अनुरूप भाषा में भी विविधता और स्पष्टता आ गई है। अब प्रश्न उत्तर करेंगे। प्रश्न पहला है, लेखक की दृष्टि में सभ्यता और संस्कृति की समझ अब क्या नहीं बन पाई है? उत्तर है, लेखक की दृष्टि में सभ्यता और संस्कृति शब्दों की सही समझ अब तक इसलिए नहीं बन पाई है क्योंकि लोग सभ्यता और संस्कृति शब्दों का प्रयोग तो खूब करते हैं, पर वे इनके अर्थ के बारे में भ्रमित रहते हैं। उन्हें पता ही नहीं कि इसका मतलब क्या है।
इनके अर्थ को जानने, समझने बिना मनमाने ढंग से इनका प्रयोग करते हैं। इन शब्दों के साथ भौतिक, आध्यात्मिक विशेषण लगाकर इन्हें और भी भ्रामक बना दिया जाता है। ऐसी स्थिति में लोग इनका अर्थ अपने अपने विवेक से, अपने अपने बुद्धि से लगा लेते हैं। इससे स्पष्ट है कि इन शब्दों के सही अर्थ की समझ अब तक लोगों को नहीं है कि संस्कृति है क्या, सभ्यता क्या है। अपना जो जिसको समझ में आता है वही समझ लेते हैं। प्रश्न दो, आग की खोज एक बहुत बड़ी खोज क्यों मानी जाती है? इस खोज के पीछे रही प्रेरणा के मुख्य स्रोत क्या? आग कैसे खोजी गई, इसका प्रेरणा स्रोत क्या है, यही बताना है उत्तर में। आग की खोज एक बहुत बड़ी खोज है, इसीलिए मानी जाती है क्योंकि मनुष्य की जीवन शैली, खान पान में बहुत बदलाव आया। दूसरे मनुष्य पेट की ज्वाला अधिक सुविधाजनक ढंग से शांत होने लगी। इससे उसका भोजन स्वादिष्ट बन गया, उसे सर्दी भगाने का साधन भी मिल गया। इसके अलावा प्रकाश, आग, भय दिखाने से जंगली जानवर भी भागते थे। ये सारी कमियाँ जो है दूर हो गई। आग ने मनुष्य के सभ्य बनने का मार्ग भी प्रशस्त किया। इसकी खोज के पीछे रही प्रेरणा के मुख्य स्रोत पेट की ज्वाला, सर्दी से बचने के लिए, प्रकाश, अंधेरे में उजाला के लिए, जंगली जानवरों से बचने के लिए, ये सारी चीज़ों की वजह से खोज अग्नि की हुई थी। पहले कच्चा मांस खाते थे लोग, कच्ची चीज़ें खाते थे, लेकिन जब पत्थर, पत्थरों को आपस में टकराहट के कारण अग्नि उत्पन्न हुई, आदि मानव लोग जब पत्थर तोड़कर हथियार बना रहे थे, उसी में से एक चिंगारी निकलती है और जंगल में लग जाती है, उसी से अग्नि की खोज गई और लोग जब पकाकर भोजन करने लगे तो स्वाद आने लगा और उससे ठंडी से बचने लगे और इसके बाद आग से हमें उजाला भी मिलता है, प्रकाश भी मिलता है। तो कहते हैं ना, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। प्रश्न तीन है, वास्तविक अर्थों में संस्कृति व्यक्ति किसे कहा जा सकना है? उत्तर है, वास्तविक अर्थों में संस्कृत व्यक्ति उसे कहा जा सकता है जो अपना पेट भरा होने तक, तन ढका होने पर भी निठल्ला नहीं बैठता है। वह अपने विवेक बुद्धि से किसी नए तथ्य का दर्शन करता है, खोज करता है। समाज को अत्यंत उपयोगी आविष्कार देकर उसकी, उसकी सभ्यता का मार्ग प्रशस्त करता है। उदाहरण, न्यूटन संस्कृत व्यक्ति था जिसने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत की खोज की थी। इसी तरह सिद्धार्थ ने मानवता को सुखी देखने के लिए अपनी सुख सुविधा छोड़कर जंगल की ओर चल पड़े। तो हमें जो सभ्य मनुष्य होते हैं वो कुछ न कुछ खोजबीन करते हैं, निठल्ले नहीं बैठते हैं। लेकिन जो निठल्ले होते हैं वह तो बस खा के पेट भर लेते हैं, बस सोचते हैं यही मेरी ज़िंदगी है। प्रश्न अगला है, न्यूटन को संस्कृत मानव कहने के पीछे कौन से तर्क दिए गए हैं? न्यूटन द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों एवं ज्ञान की कई कई दूसरी बारीकियों को जानने वाले लोग भी न्यूटन की तरह संस्कृत नहीं कहला सकते, क्यों?
अब जो पहली बार खोज करेगा उसे ही संस्कृति व्यक्ति कहा जाएगा, और अगर कोई दूसरी बार उसी चीज़ में संशोधन करेगा, सुधार करेगा, उसे थोड़ी ना कहा जाएगा। तो पहले खोजबीन करने वाले कौन थे? न्यूटन थे, इसलिए न्यूटन को कहा जाएगा। न्यूटन को संस्कृत मानव कहने के पीछे यह तर्क दिया गया है क्योंकि न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत संबंधी नए तथ्य दर्शन किए, नई जानकारियां इकट्ठा की, इस सिद्धांत की खोज किया। नई चीज की खोज करने का कारण न्यूटन संस्कृत मानव था। संस्कृत मानव था, जिस जो पहली बार खोज करता है वही संस्कृत मानव कहलाएगा। कुछ लोग जो न्यूटन की पीढ़ी के हैं वे न्यूटन के सिद्धांत को जानने के अलावा अन्य बहुत सी उन बातों को ज्ञात रखते हैं। न्यूटन सर्वथा अनभिज्ञ था, परंतु उन्हें संस्कृत मानव इसीलिए नहीं कहा जा सकता क्योंकि उन्होंने न्यूटन की भांति किसी नए तथ्य का आविष्कार नहीं किया। ऐसे लोगों को संस्कृत मानव नहीं बल्कि सभ्य मानव कहा जाएगा। प्रश्न पाँच है, किन महत्वपूर्ण आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सुई धागे का आविष्कार हुआ होगा? हमें बताना है। सुई धागा का आविष्कार, उत्तर है सुई धागा का आविष्कार जिन दो महत्वपूर्ण आवश्यकताओं के लिए किया गया होगा, अपने शरीर को ठंडी से बचाने के लिए, उष्ण मौसम से सुरक्षित रखने के लिए, कपड़े सिलने के लिए किया गया होगा। फिर इसके बाद है मनुष्य द्वारा सुंदर दिखने की चाह में अपने शरीर को सजाने के लिए भी कपड़े का आविष्कार किया होगा। इससे पूर्व वह छाल एवं पेड़ के पत्ते से अपना शरीर को ढकते थे, काम चलाते थे, लेकिन धीरे धीरे कपड़ों का भी आविष्कार हुआ, सिलाई का आविष्कार हुआ। मानव आज इतना विकसित हो गया है कि किसी चीज़ की कमी नहीं रही है। प्रश्न छह, मानव संस्कृति एक अविभाज्य वस्तु है, किन्हीं दो प्रसंगों का उल्लेख करना है। मानव संस्कृति को विभाजित करने की चेष्टा की गई है जब मानव संस्कृति ने अपने एक होने का प्रमाण दिया है। उत्तर है, समय समय पर ऐसी कुचेष्टाएं की गई जब मानव संस्कृति को धर्म संप्रदाय में बांटने का प्रयास किया गया। कुछ असामाजिक तत्व धर्म के तथाकथित ठेकेदारों ने हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिक जहर फैलाने का प्रयास किया, मानव संस्कृति को बांटने की कुचेष्टा की। इन लोगों ने अपने भाषणों द्वारा दोनों वर्गों को भड़काने का काम किया। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई करके लोग लड़ाने का काम करते थे। इनके त्योहारों पर भी एक दूसरे का उकसा कर धार्मिक भावनाएं भड़काने का प्रयास करते थे। वे मस्जिद के सामने बाजा बजाने, ताजिए के निकलते समय पीपल की डाल काटने पर संस्कृति खतरे में पड़ने की बात कहकर मानव संस्कृति को विभाजित कर रहे हैं, बांट रहे हैं। धर्म भेद भाव ऊंच नीच ऐसा करके वह लोगों में एक विखंडन कर रहे हैं, अलगाव कर रहे हैं, लोगों में एक झगड़ा लगा रहे हैं, एक तनाव पैदा कर रहे हैं। तो आज भी लोग ऐसे पड़े हुए हैं।
ख है, मानव संस्कृति के मूल कल्याण की भावना निहित है। अकल्याणकारी तत्वों के लिए स्थान नहीं है। समय समय पर लोगों ने अपने कार्यों से इसका प्रमाण भी दिया। जैसे भूखे व्यक्ति को लोग अपने हिस्से को भोजन खिला देते हैं, बीमार बच्चे को अपनी गोद में लिए माँ सारी रात गुजार देती है। कार्ल मार्क्स ने आजीवन मजदूरों के लिए हित के लिए संघर्ष किया, कार्य किया। लेनिन ने अपनी डेस्क की ब्रेड भूखों को खिला दिया। सिद्धार्थ मानव को सुखी देखने के लिए राजा के सारे सुख छोड़कर ज्ञान प्राप्ति के लिए जंगलों में निकल पड़े। अपने बेटे को, अपनी पत्नी को छोड़कर, अपने राजपाट को छोड़कर सिद्धार्थ जंगल में चले जाते हैं मानव के कल्याण के लिए। आशय स्पष्ट करना है, प्रश्न सात है। मानव की जो योग्यता उससे आत्मविनाश के साधनों का आविष्कार कराती है, हम उसे उसकी संस्कृति कहें या असंस्कृति। संस्कृति का कल्याण भी मानव से गहरा नाता है, इसे कल्याण से अलग नहीं किया जा सकता। यह भावना मनुष्य को मानवता हेतु उपयोगी तथ्यों का आविष्कार करने के लिए प्रेरित करती है। ऐसी कोई व्यक्ति आत्मविश्वा विनाश के साधनों की खोज करता है, उससे आत्मविनाश करता है, तब यह असंस्कृति बन जाती है। ऐसी संस्कृति में कल्याण की भावना नहीं हो सकती है, तब वो असंस्कृति होगी। जब किसी चीज़ को कल्याण की भावना के, कल्याण के उद्देश्य से अगर कोई चीज़ का आविष्कार किया जा रहा है, उसे संस्कृति कहेंगे। अगर कोई चीज़ कल्याण, समाज के कल्याण के लिए नहीं बल्कि समाज के अहित के लिए किया जा रहा है, उसे असंस्कृति की श्रेणी में रखा जाएगा। ध्यान देना है। रचना और अभिव्यक्ति। लेखक ने अपने दृष्टिकोण से सभ्यता और संस्कृति की एक परिभाषा दी है। आप सभ्यता और संस्कृति के बारे में क्या सोचते हैं, बताइए। उत्तर है, लेखक द्वारा अपने दृष्टिकोण है। संस्कृति मानव द्वारा किया गया ऐसा कोई आविष्कार या नए तथ्य का ज्ञान जो मनुष्य के लिए कल्याणकारी होता है, उसे संस्कृति कहते हैं। संस्कृति त्याग की भावना से मजबूत एवं समृद्ध होती है। संस्कृति का संबंध मनुष्य के भीतर मन में है। ध्यान देना है, अगर पूछे कभी भी कि संस्कृति और असंस्कृति का क्या मतलब है, तो आपको बताना है कि संस्कृति का अर्थ होता है जो मानव के कल्याण के लिए किसी चीज़ का आविष्कार किया जाता है उसे कहते हैं, और असंस्कृति उसे कहते हैं जो मानव के विनाश के लिए कोई चीज़ का आविष्कार किया जाता है, जैसे परमाणु बम और बहुत सी खतरनाक ऐसी चीज़ें जो बनाई जा रही हैं। इसमें है सभ्यता। संस्कृति का परिणाम सभ्यता कहलाता है। हमारे खान पान, ढंग, जीने मरने का तरीका, लड़ने झगड़ने का तरीका, पहनने ओढ़ने का कला, आवागमन, साधन, ढंग, सभ्यता, ये सब मनुष्य की बाहरी वस्तु हैं।
कल्चर है, सभ्यता है। ओढ़ना, पहनना, खाना, पीना, लड़ना, झगड़ना, ये सब सभ्यता में आएगी। इसमें कुछ प्रश्न है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अन्य पाठ्येतर हल प्रश्न जो कि अक्सर एग्ज़ाम में घुमाकर पूछ दिए जाते हैं, इसलिए मैं इसको करा दे रही हूँ। सभ्यता और संस्कृति जैसे शब्द भ्रामक कब बन जाते हैं? उत्तर है, सभ्यता और संस्कृति जैसे शब्द भ्रामक तब बन जाते हैं जब इन शब्दों के साथ आध्यात्मिक, भौतिक विशेषण आदि जुड़ जाएँ। ऐसी स्थिति का इनका गलत गलत सलत हो जाता है। अगला है, आग के आविष्कार को बड़ा आविष्कार क्यों कहा गया है? आग का आविष्कार बड़ा आविष्कार करता इसलिए कहा गया क्योंकि आग के आविष्कार से मनुष्य सभ्य बना, महत्वपूर्ण योगदान दिया आग की वजह से। इससे एक और मनुष्य के पेट की ज्वाला शांत भी हो गई और दूसरी ओर प्रकाश मिल गया, उजाला मिल गया अंधेरे में। और इसके बाद उससे हम शीत ऋतु से बच सकते हैं, जंगली जानवरों से हम आग से सुरक्षा कर सकते हैं। संस्कृति और सभ्यता क्या है? संस्कृति एक संस्कृत मनुष्य की वह योग्यता है, प्रेरणा है, प्रवृत्ति है, जिसके बल पर वह किसी नए तथ्य का दर्शन करता है, किसी नए तथ्य की खोज करता है। संस्कृति के द्वारा समाज के लिए कल्याणकारी आविष्कार करना जो मनुष्य को सभ्य बनाने में सहायता करती है, वही सभ्यता है, वही संस्कृति है। लेकिन अगर समाज के आ, बुराई के लिए अगर कोई चीज़ बनाई जाती है तो वह असंस्कृति में आ जाएगा। संस्कृति मानव और सभ्य मानव में क्या अंतर है? संस्कृति मानव जो अपने ज्ञान व बुद्धि, विवेक किसी नए तथ्य के दर्शन की या किसी की खोज या आविष्कार करता है, इसके विपरीत सभ्य मानव वह है जो इन आविष्कारों का उपयोग करके अपना रहना सुधारता है और सभ्य बनता है। आविष्कार करने वाला खोजता है जो हर मानव के कल्याण के लिए होता है, उसका प्रयोग हम सभी करते हैं। प्रश्न पाँच है, न्यूटन से भी अधिक ज्ञान रखने वाले उन जीवन शैली अपनाने वाले संस्कृति कहेंगे या सभ्य क्यों? न्यूटन से भी अधिक ज्ञान रखने वाले उन्नत जीवन शैली अपनाने वाले व्यक्ति को सभ्य कहा जाएगा, क्योंकि ऐसा व्यक्ति न्यूटन द्वारा आविष्कारित गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत के अलावा भले ही वह बहुत कुछ जानता हो, पर उसने किसी नए तथ्य का आविष्कार नहीं किया, बल्कि दूसरों के आविष्कारों का प्रयोग करते करते सभ्य बन गया है। इसमें ये बताने की कोशिश की जा रही है कि अगर कोई चीज़ खोज किसी ने कर दी है और उसमें कोई हम सुधार करते हैं, कोई संशोधन करते हैं, कोई कुछ नया खोज करते हैं खोजी हुई चीज़ पे, तो वो तो एक सभ्यता हो गई। लेकिन जिसने पहले किसी चीज़ की खोज की है वह संस्कृति में आएगा, क्योंकि पहले जो किसी का आविष्कार करेगा उसका महत्व ज़्यादा होगा।
प्रश्न छह, संस्कृति व्यक्तियों के लिए भौतिक प्रेरणा का क्या महत्व है? स्पष्ट करना है। संस्कृति व्यक्तियों का सदा यही प्रयास रहता है कि वे अपनी बुद्धि और अपने विवेक से किसी नए तथ्य की खोज करते हैं। भौतिक प्रेरणाओं का बहुत योगदान होता है। ऐसा व्यक्ति तन, बंका और पेट भरा होने पर भी खाली नहीं बैठते हैं। वह कुछ न कुछ खोजबीन करते रहते हैं। भौतिक प्रेरणाओं के प्रति जिज्ञासु बने रहते हैं। उनके अंदर जिज्ञासा शांत नहीं होती है, वो हमेशा प्रयास करते रहते हैं। कहते न, करत करत अभ्यास के जड़ीमत हो तो सुजान रसरी आवत जाते सिल पर पड़त निशान। जो कोशिश करता है वो हमेशा कुछ न कुछ सीखता है, कुछ न कुछ करता है। लेकिन जो आलसी लोग होते हैं, निठल्ले बैठे रहते हैं, वो कुछ करना नहीं चाहते हैं। सिद्धार्थ ने मानव संस्कृति में किस तरह योगदान दिया? उत्तर है, सिद्धार्थ एक राजा थे, शुद्धोधन के पुत्र थे, जिनके पास सुख सुविधाएँ, विशाल भंडार था। मानवता का दुख दुख दुखी कर रहा था। उन्होंने इसी दुखी मानवता के दुख के निवारणार्थ अपने सुख को ठोकर मारकर ज्ञान की प्राप्ति के लिए वह निकल पड़ते हैं जंगलों में, जिसका लाभ उठाकर मनुष्य दुखों से छुटकारा पा सके। सिद्धार्थ के पास, गौतम बुद्ध के पास सब कुछ था, लेकिन इसके बाद वो त्यागते हैं मानव कल्याण के लिए। सोचने वाली बात है। संस्कृति के असंस्कृति बनने का तात्पर्य स्पष्ट करना है, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, फिर से बता देती हूँ। संस्कृति मनुष्य सदा कल्याण करती है। संस्कृति मनुष्य जो संस्कृति में रहता है वो हमेशा कल्याणकारी कार्य करता है लोगों के लिए। जब संस्कृति से कल्याण की भावना समाप्त हो जाती है तो वो असंस्कृति बन जाती है। अगर हम किसी का बुरा करते हैं तो वह असंस्कृति में आएगा, किसी का कल्याण करते हैं, समाज का कल्याण करते हैं तो संस्कृति में आ जाएगा। संस्कृति मनुष्य को सभ्य बनाती है, परंतु इस असंस्कृति का परिणाम यह होगा कि सर्व, सर्वत्र असभ्यता का बोलबाला होगा, जिससे मनुष्य के लिए खतरा पैदा हो जाएगा। बस आपको यही ध्यान देना है कि संस्कृति का मतलब मानव कल्याण के लिए जो कार्य किया जाए, जो खोजबीन की जाए, उसे संस्कृति कहते हैं। मानव की बुराई के लिए जो काम किया जाए उसे असंस्कृति कहते हैं। अगला है, संस्कृति का कूड़ा करकट किसे कहा गया है? संस्कृति का कूड़ा करकट जो है, गली परंपराओं, कुरीतियों, बुराइयों, अंधविश्वासों, समाज के विकास में बाधा सिद्ध होने के साथ ही मानव हेतु अकल्याणकारी सिद्ध होता है। कुछ लोगों को दबाने का प्रयास भी करती है। वही वही उसी को हम क्या बोलते हैं? कूड़ा करकट बोलते हैं। संस्कृति का कूड़ा करकट जो समाज को नीचा गिराती है, समाज में बुराइयाँ फैलाती हैं। संस्कृति पाठ का उद्देश्य उसमें निहित संदेश क्या है? संस्कृति पाठ से स्पष्ट होता है कि ज्ञानी वही बुद्धिमान लोग द्वारा नए आविष्कार करने की प्रेरणा उसकी संस्कृति है, जिससे मानव का कल्याण होता है। इसकी संस्कृति का परिणाम सभ्यता है। संस्कृति के मूल कल्याण की भावना समाई होती है।
और मनुष्य अपने कार्यों को कल्याणकारी भावना में कमी नहीं आने देना चाहिए। मनुष्य का सदा यही प्रयास होना चाहिए कि उसकी सभ्यता और सभ्यता न बनने पाए। मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि हमें हमेशा मानव कल्याण के लिए कार्य करना चाहिए, मानव के हित के लिए कार्य करना चाहिए, मानव की बुराई के लिए, मानव के विनाश के लिए कभी भी कार्य नहीं करना चाहिए। इस पाठ का मेन उद्देश्य यही है। अब मैं इस पाठ का आपको समरी बता देती हूँ। इस पाठ में आपको मैंने बताया था कि भदंत आनंद कौशल्यायन है, इनका जन्म 1905 में हुआ और मृत्यु उन्नीस सौ अट्ठासी में। अब सारांश है, समरी है, संस्कृति निबंध में लेखक ने संस्कृति सभ्यता के अंतर को स्पष्ट किया है। सभ्यता और संस्कृति का अर्थ में अस्पष्टता, सभ्यता, संस्कृति ऐसे शब्दों हैं जिनका उपयोग होता है। हम इसके आगे भौतिक सभ्यता, आध्यात्मिक सभ्यता जैसे विशेषण लग जाते हैं, इनके अर्थ और भी गड़बड़ हो जाते हैं। लेखक इन शब्दों के अंतर को समझाने के लिए दो उदाहरण देता है। पहला उदाहरण है आग के आविष्कार का, दूसरा उदाहरण है सुई धागे का। लेखक के अनुसार इन दोनों को खोजने की शक्ति या प्रवृत्ति को संस्कृति कहते हैं। मैं पहले बता चुकी हूँ कि जो किसी चीज़ का आविष्कार करता है पहली बार, चाहे वो सुई धागा का ही किसी ने खोज क्यों न किया हो, लेकिन वह संस्कृति में आएगा। सुई धागे को सभ्य कहते हैं। दूसरे शब्दों में प्रवृत्ति और प्रेरणा संस्कृति कहते हैं। आविष्कृत वस्तु को सभ्यता कहते हैं। व्यक्ति में प्रवृत्ति जितनी अधिक परिष्कृत होगी वह उतना ही परिष्कृत आविष्कार करता होगा। वैज्ञानिक खोज का उदाहरण है, सुसंस्कृत आदमी किसी नई चीज की खोज करता है, इसलिए वह संस्कृति कहलाता है। परंतु उसकी संतानों को वह चीज अनायास ही प्राप्त हो गई है। वे चाहे सभ्य कहलाएं किंतु संस्कृत नहीं कहला सकते, क्योंकि वह तो किसी ने खोज किया है और उनके आने वाली पीढ़ी को अनायास मिल गई है। न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का आविष्कार किया, वह संस्कृत था। उनके सिद्धांतों के जानकार अन्य अनेक बातों की जानकारी रखते हैं, वे सभ्य कहलाएँगे। कहने का तात्पर्य यही है कि खोजबीन जो पहली बार किसी चीज़ की खोज करता है वह संस्कृति में आएगा, जो उसमें कुछ संशोधन करता है वह सभ्यता में आएगा। और आग के आविष्कार में पेट भरने की प्रेरणा, सुई धागे की खोज, गर्मी सर्दी से बचने के लिए आग हमारे लिए बहुत उपयोगी है। पेट भरा जा सकता है, तन ढका जा सकता है। जगमगाते तारों के रहस्य जानना चाहते हैं। वास्तव में संस्कृति का जनक पेट भरने, तन ढकने, भौतिक कारणों की प्रेरणा वाला व्यक्ति संस्कृति का जनक नहीं है। संस्कृति का जनक वही है जो भौतिक प्रभावों कारणों से नहीं, अपितु अंदर की सहज जिज्ञासा के कारण, अंदर की खोज के कारण ज्ञान पैदा करता है। हमारी ज्ञान आधारित संस्कृति के अधिकतर पुरस्कर्ता ऐसे ही मनीषी हैं, ऐसे ही ऋषि मुनि हैं।
करुणा मानव संस्कृति की जनक है। दूसरे की जरूरत पूरी करने के लिए हमने भोजन को त्याग करने वाला मानव संस्कृति का जनक है। रोगी बच्चे के लिए सारी रात जागने वाली माँ, अपनी डबल रोटी मजदूरों को देने वाला लेनिन, मजदूरों को सुखी देखने वाला कार्ल मार्क्स, तृष्णा में जलती मानवता को उबारने वाला राजसुख त्यागी बुद्ध सब मानव संस्कृति के निर्माता थे। जो किसी के कल्याण के लिए कार्य किए जाएं, जो किसी के कल्याण के लिए, जो किसी के हित के लिए त्याग दे सब कुछ, वही मानव संस्कृति कहलाएगा। आग और सुई धागे का आविष्कार करने वाली भावना, तारों की खोज, जानकारी चाहने वाली जिज्ञासा, सर्वस्व त्याग करने वाली महा मानवता सब संस्कृति के ही विविध रूप हैं। जो चीज़ की भी पहली बार खोज की जा रही है, वही सबसे बड़ी संस्कृति कहलाएगी, वही सबसे बड़ा वैज्ञानिक कहलाएगा। सभ्यता और संस्कृति, असंस्कृति। अब हम मैं बताऊंगी सभ्यता क्या है और असंस्कृति क्या है। संस्कृति का परिणाम है सभ्यता। हमारे खान पान, हमारे रहन तरीके, ओढ़ना, पहनना, काटना, मरना, पीटना, झगड़ा करना सभ्यता के अंतर्गत आते हैं। सभी जो डेली हो रहा है सब सभ्यता में आएगी। मानव की जो योग्यता और प्रवृत्ति मानव विनाश के साधन खोजती है वह हमारी असंस्कृति है। कहने का तात्पर्य है कि मनुष्य के विनाश के लिए जो चीज़ खोजबीन की जा रही है वो असंस्कृति में आई जाएगी, संस्कृति में नहीं आएगी, बल्कि असंस्कृति में। उसे पैदा हुए हथियार आदि असभ्यता के सूचक हैं। कुछ बात ऐसी है जो संस्कृति नहीं, कूड़ा करकट है। ये र, ये रक्षणीय नहीं है। संसार क्षण क्षण बदलता है, ऐसे में किसी चीज को पकड़कर बैठा नहीं जा सकता। मानव की प्रज्ञा ने जब जब कोई नया तथ्य देखा है तो उसने कोई नई वस्तु नई देखी है जिसकी रक्षा के लिए दलबंदियों की जरूरत हो। वास्तव में मानव संस्कृति अविभाज्य है, उसमें कल्याणकारी अंश है, श्रेष्ठ ही नहीं स्थायी भी है। इसमें पूरे पाठ का मतलब यही है कि इस पाठ में ये बताने की कोशिश की जा रही है कि जो हमारी सभ्यता है, संस्कृति है, जो रूढ़िवादिता है और जो हमारे समाज में जो नई नई चीज़ों की खोजबीन आदि मानव के काल से की जा रही है, जो पहली बार मानव के कल्याण के लिए जो चीज़ें खोजी जा रही है, वही संस्कृति है, वही कल्चर है। और जो उसका प्रयोग कर रहा है, जो मानव में रहन सहन, झगड़ा लड़ाई, डेली दिनचर्या जो कार्य हो रहे हैं, वह कार्य सभ्यता में आएगा। अगर आपको पाठ पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for the watching.